सब्सक्राइब करें हमारा ओफिशिल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबा कर पाएं सभी नोटिफिकेशन नमस्कार आप देखरें मिच्वनी उस आप के साथ मैं हूँ आशिमातियागी ठंड के मौसम में सर्दी के सितम के साथ स्वाइन फ्लू भी अपने पैर पसार रहा है पंजाब हर्याणा के साथ साथ हिमाचल में भी एमिच्वन वारस से कई लोगों की मौत हो चुकी है और स्वास्तेभा का हर दावा फेर सावित हो रहा है रिपोर्ट देखिए हर्याणा और पंजाब के साथ साथ हिमाचल में भी स्वाइन फ्लू से पिडित लोगों का आंकडा बढ़ने लगा है एक्सपर्स की माने तो ठंड के दिनों में स्वाइन फ्लू का वाइरस तेजी से फैलता है जिसके चलते सतर्कता बरतने की जरूरत है जानकारी के मुताबिक पंजाब में जनवरी महिने में स्वाइन फ्लू से साथ लोगों की मौत हुई 140 लोगों का H1N1 वाइरस होने के संदेव में परिक्षन किया इनमे से 60 लोगों में स्वाइन फ्लू की पुष्टी हुई स्वाइन फ्लू से पिडित लोगों के उपचार के लिए सरकार ने स्वास्त महकमे को निर्देश चारी किये हैं उधर हरियाना में स्वाइन फ्लू का सितम काफी तेजी से बढ़ रहा है जानकारी की मताबिक प्रदेश में पिछले दो महिने में करीब 24 लोगों की स्वाइन फ्लू से मौत हुई स्वाइन फ्लू के सैकडो मामले पॉजिटिव पाए गए साइबर सिटी गुरुग्राम में स्वाइन फ्लू से दो लोगों की मौत हुई साइबर सिटी में स्वाइन फ्लू के मरिजों का आकड़ा 28 पहुचा हानकि स्वास्त विभाग की ओर से लगा था स्वाइन फ्लू को मात देने के पूरे वादे किये जा रहे है साथ ही लोगों से अपील भी कि जा रही है कि स्वाइन फ्लू से वो डरे नहीं बलकि उससे अपना बचाव करें अभी स्वस्त हैं और स्टेबल हैं कल की रिपोर्टिंग में उनका पुष्टी हुई थी पर जिसको रिपोर्ट की उसको पुष्टी के बाद हमने पुर्व मुख्यमंत्री जी को और उनके जो भी साहोगी वहां पे रहे थे उनको एहतियातन हमने इसका इलाज शुरू कर दिया है और वो खत्रे से बाहर हैं मैं मीडिया के माध्यम से प्रदेश के समस्त लोगों को ये सूचना देना चाहता हूँ कि क्रिप्या साहियम बरतें घबराएं नहीं स्वाइन फ्रू से आपको डरने की जरूरत नहीं है और साथ ही साथ पुर्व मुख्यमंत्री जी भी स्वस्त हैं खत्रे से बाहर हैं फोर संभावित मरीजों के हमने स्वाइन फ्रू की संभावना के चलते जांच करवाई थी जिन मैं से 23-23 लोगों के शरीर के अंदर स्वाइन फ्रू के वाइरस पाई जाने की पुष्टी हुई है पहले के मुकाबले हमारे पास तीन और लोग जो हैं वो स्वाइन फ्रू से पॉस्टिव आए हैं और इस वकत हमारे पास हस्पताल में 6 मरीज जो हैं वो स्वाइन फ्रू के लिए उपचारा दीन है और चार लोगों को स्वाइन फ्लू के चलते अपनी जान से हाथ धोना पड़ा और बाकी लोगों को हम यहां से इलाज करके घर बापिस भेज चुके हैं वही एक लंबी लिस्ट संदिग्द की भी है जो अपना शतक पूरा कर चुकी है संदिग्दों की संख्या 108 पहुच गई है इन आकडों ने स्वास्त विभाग के उन दावों को फेल कर दिया जिसमें वह स्वाइन फ्लू पर पूरी तरह से कंट्रोल रखने की बात कह रहे थे हिमाचल में भी स्वाइन फ्लू ने अपने सितम की दस्तक देनी शुरू कर दी है पूर्वो मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंग भी स्वाइन फ्लू की चपेट में आचुके है विभाग ने एतियातन प्रदेश में अलर्ड घोशित कर दिया है स्वास्त विभाग ने सभी जिला सीमो को निर्देश जारी किये हैं सीमो को अस्पतालों में आने वाले मरीजों के रिकॉर्ड पर नजर रखने के लिए कहा गया और इसके बारे में विभाग को अपडेट करने के लिए निर्देश दिये गए हिमाचल में 20 दिन में इस बिमारी से 10 लोगों की मौत हो चुकी है इनमें 7 लोगों की हिमाचल और 10 लोगों की PGI चंडिगर में मौत हुई प्रदेश में 44 लोग इस बिमारी की गिरफ्ट में है स्वाइन फ्लू को लेकर सरकार ने अलर्ड जारी कर दिया है स्वाइन फ्लू के लगातार बढ़ रहे कहर के चलते राज्य सरकारें सतर्क हो गई है और अस्पताल में स्पेशल वर्ड बनाने के साथ साथ लोगों को जागरूप करने का काम किया जा रहा है सभी सरकारी अस्पतालों में समुचित दवाईयां, जाच उपकरन और अन्य सुविधाओं को अपडेट रखने के निर्देश भी दिये गए है अब लोगों में स्वाईन फ्लू की दहशत बन चुकी है क्योंकि कई लोगों की अब तक इससे जान चली गई है लेकिन स्वाईन फ्लू से आपको डरना नहीं है बलकि साथ दानी बरत नहीं है इससे कैसे बचा जा सकता है क्या इसके रोग थाम के उपाई है क्या कारण है और एक्चुल में स्वाईन फ्लू क्या है यही जानेंगे और क्योंकि इसी पर हम चर्चा करेंगे हमार साथ स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर तर्मीर एलमर जो की हेल्थ एक्सपर्ट है और पार्क हॉस्पिटल के डिप्टी MSB है बहुत पर स्वागत आपका बिल्कुल हम आपसे पहले डॉक्टर ही जाना चाहेंगे कि आखिर स्वाईन फ्लू है क्या H1N1 है क्या अक्यूरी सबसे पहले मैं बताने चाहूँगा कि स्वाईन फ्लू जो है वो एक रेस्परेटरी इंफेक्शन है जो की यह मतलब इन्हाल जो वाइरस उसका होता है जो इन्हाल कर लेता है उससे यह डिजीज बन जाती है और यह एक इन्फुलेंजा वाइरस होत है और यह पेशेंट पेशेंट का है तो पेशिंट पेशेंट करता है और उससे पछेंट परिकर लेता है यह हमज nessa कर लेता है ठीक के时 क्वार्ण कohy छी चीज़़ू का रूक्टर कर लेते हैं ऑंको लगता है कि कही नहीं हूँ वो शांक Joining से इस हग्रली से संक्रमित नही हैं लेकिन हम आपसे जानना चाहेंगे उन दर्शका के लिए उन लोगों के लिए जिसमें स्वाइं देश्शिद पने हुई है तो ऐसे में सम्टम कि अगर बात करें तो स्किन संटम क्या है इसके स्टों स्टम थी है कि फीवर हो जाता है सोर थरोट होता है गले में फिराश हो और वो उसको investigate करेंगे उसमें H1N1 के investigation से प्लस x-ray वकर आ है तो lab test भी है प्लस imaging test है ताकि उससे पसे चले कि भी H1 है या नहीं है इसमें डरने ही कोई दरूत नहीं है इसका treatment है बिल्कुल लेकिन इतने तमाम alert क्योंकि इतने साब्धानी बढ़ती जा रहे हैं लोगों को जागरूप भी किया जा रहा है सी के चलते लेकिन इतने साब्धानी बढ़तने के बावजूद भी लगाता है क्योंकि पिछने साल की बात करें तो अब इस साल काफी जो मामले हैं व को उस स्टेच तक पहुचता है तो लास्ट मुंट आ जाता है तो उसमें इन्वेस्टिकेशन दरूरी है एच वन एज्ट करने के बाद धी पर जाता है कि यह उन्फ वायरण फ्लू है तो स्वाइन फ्लू से डरने कोई बात नहीं है और इसका टीट्मेंट है यह इसमें एंटी वाइरल ड्रक्स दी जाती है विल्कुल इस टीट्मेंट के बार में भी जानेंगे लेकिन जैसे कि आपने बता है और अकसर हम यह चीजे सामने भी आते हैं सबसे बड़ी जो समस्या है वो यही है कि लोगों को इस फ्लू के बार में जानकारी नहीं है तो ऐसे में लोगों को किस तरह से पता चले कि वो इस वाइरस से इस फ्लू से वो गुजर रहे या वो इसमें संक्रमन में आ चुके हैं क्योंकि कहीं न कहीं अक्सर लोगों में इस चीज का डर बना रहता है चोटी सी विमारी होती है और वो ऑस्पिटल का रूप कर लेते हैं अगर किसी को आप देखें कि किसी को यह स्वाइन फ्लू है तो पहली बात तो उसके पास ना जाएं और जाएं तो एक N95 मास्क आता है वो लगा के जाएं और पेशेंट के जो कंट्रमटेट चीजे हैं जैसे कोई पेशेंट को चीज को चूल लेता है उसको ना चूएं यह सा पास लगाएं और ग्रफ हैं बिल्कुल लेकिन जिसे के अपने सिंटम बताएं कि अगर तेज सर में दर्द हो रहा है जुखाम हो गया है गले में खराश यह इस तरह की चीजें नॉर्मल भी होती है क्योंकि आप तौर पर सरदी के मौसम यह आम तौर पर इस तरह की बिमार चल है फटीग है और सासा उसके डारिया वॉमेटिंग हो रही है तो इमेडियेट इन्वेस्टिगेट कराएं कि इस्वाइन फ्ली तो नहीं हो गया और इन्वेस्टिकेशन से ही पादा जाता है और लंग्स को इंफेक्श्शन होती है जिए बहुत दोर दोसे आवाज आती हैं तो उसमें इन्वेस्टिगेट एक्सरे कर सकते हैं लैब टेस्ट से पता जाएंगे यह पर तन्वीर आमजी आपस यह भी जाना चाहेंगे क्योंकि जिस तरह से मामली लगातार बढ़ रहे हैं क्या अभी तक कोई ऐसा मरीज आप तक पहुंचा है किस तरह से आप अच्छा यह लोग जाएं और इस अशी कि एतना मधब आपशन कर दे रहे हैं और इस हॉस्पिल में हमारे पास स्वाइन फ्लु के लिए वार食べ हैं फिरिये टैसर के है्टे कैसर कॉक्टर अतक्ट अपिच्छेंस आइसोलेशन वार्ड भी है और एक स्पेशल आई सीउ बनाए गया है जो स्वाइन फ्लू के लिए है और अभी तक हमारे पास स्वाइन फ्लू के इतना अच्छा टीटमेंट है कि पेशिंट को अभी फैटल किसी डेथ नहीं हुई है और पेशिंट ठीक होके जाते हैं हमारे अगर अभी तक की बात करें तो अभी तक कितने मदीज आपके सामने आ चुके हैं जोनका इलास क्या है कितने ठीक हो गये हैं कि ये कहीं न कहीं गहीं कर लेता है ट cracking चैमिड भी टैमिठ आती बहू्ड प्लिए स्वाइन फिलू के लिए स्वाइन फिलू की गहाता है वो लिये जा सकता है तो डरने की घर्माने की बात नहीं है इसका treatment संभव है बिल्कुर बहुत से लोगों को ये भी एक बित बना रहता है क्योंकि जिस बिमारी के बारे में वो जानते नहीं है तो लोगों को ये भी लगते लगता है कि कहीं ना इसका इलाज महेंगा ना हो इल करती है जो 48- hem Berkeley कर लेती ही 48-CRATC हो जाती है कोंई दिए घर्मारि के बात रहते हैं तो ही रख किया स्था के दुनी को इस थी आपिरिस पेलती है कि लास्ट मोमनट में पेहिसे चलता है कि स्वार्टा के फैक्षण हो जाता है तुर लंक्स में इंफच्छन हो जाता है ज़ि तो लास्ट मोमेंट में अगर पेशेंट आता है उसको तो मारम नहीं होता ताब ऐसा होता है कि फैटल के चांसे हो जाते हैं अगर मालम हो जाए तो उसको रिकावर कर सकते हैं इविन के हॉस्पल में जो अटेंड कर रहे हैं उनको भी कहते हैं प्रिकॉशन लेना पड़ता है जे डॉक्टर्स हैं और हमारे स्टाफ हैं तो उसमें ये कि हम लोग जितने भी अपने जो साइन फ्लू के केसे अटेंड कर रहे हैं उनको हम N95 मास्क प्रोवाइड करते हैं और इविन के टैबलेट भी और इस्टे में टैमी फ्लू अगरे देते हैं ताकि आगे उनको प्रॉ स्टेम पूरी है और डेडीकेट और प्रॉम के पाथ करें तो रोगथाम किस तरह से यहिसे लोगों को मता चले से में पेले स्टीज को वह नहीं इस फ्लू से बच सकते हैं उसमें यह कि अगर किसी भी पेशिंट को फीवर है हाई गरेट फीवर हो रहा है या गले में खेराश है थो थ्रोट है फटीग है डायरियर अमॉबिडिंग हो रहा है तो घर में कई बहुत है कैमिस्ट जाके ट्रीटमंट ले दें ऐसा नहीं करना इसमें डॉक्ट्टर्स को दिखाएं वो इन्वेस्टिगेट करेंगे कि स्वाइन फ्लू है या है नहीं है बिल्कुल इलाज तो इसका संभव है बिल्कुल इलाज संभव है लेकिन अगर एक बार एलाज हो जाता है और जो भी इंसान को व्यक्ति इस व्लू से नंक्रुमि मतलब जिनको स्वाइन फ्लू है उनके टेच्मन आए बस यह रोकसाम दरूरी है और जब भी जाएं तो वो अपना मास पहन के जाएं बिल्कुल क्या यह जो फ्लू है खाने पीने से क्या इस तरह की लापरवाहियों की वज़े से भी ने खाने पीने से ऐसा कुछ नहीं है जब पेशेंट स्वाइन फ्लू के चांसे बढ़ जाते हैं बिलकुल है यह तो हम उनokनी बात कर रहे हैं जो इस तरह क स्वाएन फ्लू के चांपेट में आ जाते हैं या उनमें शुरुवाती जे पाथ स्वाएं जो स्वास्त हैं जो लोग इस बिमारी की चांपेटे में नहीं आए हैं वो किन-किन स्पादूं का ध्यान की कि उनको इ शुकत लेएं सब्सक्राइब ऐसे क्यों 팟 Hum arri क्यों क्यों आप मोटीबेट करते कि आप कहते हैं कि enrich चैसे संब्सेट में जोड़ा हैं, अब क्विजिए अगर की चीज़ नहीं नॉर्मल तो आप किस तरह से उनको संझाते हैं, किस तरह की डीरेक्शन आप उनको देते हैं? ऊब लोगों को फीवर हो जाता है चीक पीर औरब बचाव ऐ को अगर पिर बचाव की हम बाहत ही कर रहे हैं अगर जिस इस इंसान को यह ऐ सकता है कि ये एक इंसान से दूसरे सता है उसको भी हाथ ये जरूरHa already कोई glass डूप रहे तो उस पेशेंट से दूर रहें दूर रहें और उसमें क्या होता है कि इसका वायरिस इनहेल करते ही उसको यह प्रॉब्म होन लगती है बिल्कुल लेकिन आप यहाँ पर क्या कारण मानते हैं क्योंकि इलास तो संभव है लोगों में भी डर कहीं न कहीं बना रहता है और ऐसे में जो मामली लगातार बढ़ रहे हैं इसके पीछे आप क्या कारण मानते हैं कानद यह के लोगों को माम मतब अवेरनेस नहीं है मालूमनात नहीं है कि अगर इस वाइन प्रूप है और दरना बिल्कु नहीं चाहिए बिना डरे इसका टीटमेंट लिया जा सकता है और दोक्टर से चाहिए यह ठीक हो जाए लाज की बात कर रहे हैं तो समझें लेकिन कितना दिन का ही चलता है और किते दिन में जो व्यक्ति जो इस फ्लू से गुजर रहा है जो ठीक हो जाता से लंग से संक्रुमित हो गया तो कहीं न कहीं उसका बचपाना बह्त मुश्किल हो जाता है अगर first stage और second stage की बात करें तो उसमें क्या difference है कैसे पता चल पाए उसमें होता है कि अगर second, third stage पहुच गया है पेशन तो उसमें हमारे जो imaging है एक्सरेज हैं वो बताते हैं कि इसमें कितना infection हो गया है अगर आप एक्सरेज देखें कि बिल्कुल white नदर आएगा जैसे लंग्स हाई नहीं तो वो last moment होता है उसमें थोड़ा सा पहले ही investigate कर लेने चाहिए बिल्कुल तो यह आपनी जिस तरह से बताया है कि लंग्स मिल्कुल white हो जाता है इसके पीछे क्या कारण है फ्लू से तो होता है लेकिन इस फ्लू की चलते white होने का कारण होता है वह भी हम आपसे समझता है लंग्स बहुत दाज़ा इंफेक्टेट हो जाता है इसका वायरेस जह है इमीजेट होता है लंग्स पे आता है और पूरी दर्शक हैं जो आपको देख रहे हैं जो लोग संक्रमन से हैं जो संक्रमन से ना गुजरे उनको किस तरह से अतिहात वो बढ़ते क्या संदेश देना चाहेंगे आखर में मैं यही संदेश देना चाहूँगा कि इससे डरे नहीं और इसकी सिम्टम जहां भी नदर आती है खांसी हो गई है या गले में खराश है फीवर हो रहा है फीवर भी चिल है या लूद मौश हो गए हैं तो डॉक्टर से सला दरूर लें और डॉक्टर बजा सकते हैं कि स्व दूसरे को भी इन एहल करने से हो सकता है तो उससे बचें मास लगा के जाएं अगर इंफेक्ट कहीं ऐसा इसका इंफेक्शन है तो मास लगाएं जिससे प्रॉब्लम नहीं बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर तन्वीर आपका हमारे पास हमें इतनी जानकारी देने के लि सकते हैं इसी के साथ इस खास पेश्कुर्श में बस इतना ही आप देखते रहें बचुनियोस